गुजरात में कई नामी चेहरे चुनावी मैदान में हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो चुनाव लड़ रहे हैं जिनके पास न तो पैसा है और न ही नाम है। आज तक की टीम गांधीनगर में एक ऐसे ही शख्स से मिलने के लिए पहुंची। महेंद्र पट्टनी गांधीनगर उत्तर सीट से चुनाव में है। इस कैंडिडेट के बारे में बस ये जान लीजिए कि वो सब्जी बेचकर सरकार में जाने का सपना देख रहे हैं।
ये टूटा फूटा आशियाना और इसी आशियाने में रखे ये चंद बर्तन और गठरियां। सोचिए, क्या यहां से भी बड़े बड़े सपने देखे जा सकते हैं? जी हां, देखे जा सकते हैं। हालांकि सपना कुछ ज्यादा ही बड़ा है। ये सपना है अपने इलाके की आवाज को बुलंद करने के लिए विधायक का चुनाव जीतना। ये सपना देखा है इन आंखों ने। नाम है महेंद्र पट्टनी, जो यहाँ की झुग्गी बस्ती में रहते हैं और इस बार चुनावी मैदान में कूद पड़े हैं।
हम मौजूद हैं गांधीनगर उत्तर विधानसभा क्षेत्र में। इस विधानसभा क्षेत्र की झुग्गी बस्ती है जहां पर हम आए हैं और यहां पर हमारे आने का मकसद बेहद खास है, क्योंकि जिन आवाजों की हम बात कर रहे थे, जिन उम्मीदवारों की हम बात कर रहे थे, उनमें से एक उम्मीदवार यहां पर भी रहता है। इस झुग्गी में, इस झुग्गी बस्ती में उस उम्मीदवार का छोटा सा आशियाना है। साधन नहीं है, पैसा नहीं है, प्रचार के बड़े बड़े माध्यम नहीं है, लेकिन वो उम्मीदवार अपनी बात कहने के लिए चुनाव मैदान में मजबूती के साथ डटा है। सुबह सब्जियां बेचता है और शाम को प्रचार के लिए अपने साथियों के साथ निकलता है और बात कहता है कि ये जो झुग्गी बस्ती के लोग हैं, इनकी आवाज को विधानसभा तक पहुंचाना उसका मकसद है। जीत हार के बारे में वो नहीं जानता, लेकिन वो ये कह रहा है कि संविधान ने उसे चुनाव लड़ने का अधिकार दिया है, तो अपनी बात को प्रूव करने के लिए वो लोगों के बीच जा रहा है।
महेंद्र जैसे इन सब्जियों को सहेज रहे हैं, वैसे ही अपने और इलाके की उम्मीदों को भी संजोने में लगे हैं। शुरुआत कहीं से तो करनी होगी।
इस बात के जरिए चुनाव लड़के आप क्या साबित करना चाहेंगे?
मैं चुनाव लड़कर अगर मैं जीत गया और विधानसभा में गया तो सबसे पहले मैं जो गांधीनगर के जितने भी झोपड़पट्टी हैं उनको अपने खुद के घर दिलवाऊंगा और जो ये ढेला जो लगाते हैं सब्जी का, पान बीड़ी मसाले का, चाय का, उनको कॉरपोरेशन के माध्यम से उसको स्थायी रूप से जगह दिलवा दूंगा और उनका जो टैक्स होता है वो चालू करवाऊंगा, ताकि कॉरपोरेशन के जो आने बार बार आने से कोई उनको जो दबान होता है और जो उनका सामान भर के ले जाते कॉरपोरेशन, वो भर के ना ले जा सके।
महेंद्र कहते हैं कि यहाँ के लोगों के आशियाने कई बार टूटे। इसी को देखते हुए उन्होंने अपने हक की लड़ाई लड़ने का फैसला किया, ताकि यहाँ के गरीब लोगों को उनका पक्का आशियाना मिल सके, ये भी अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ा सके।